हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रीना, ये मेरा बेटा अथर्वा। Goldi mummy channel पे आप सबको बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। पेरेंट्स, आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज का वीडियो है fine motor skill activity. तो ये जो fine motor skill activity occupation therapist देता है, ये करने से बच्चों को आई हैंड कोऑर्डिनेशन इंप्रूवमेंट होता है, फाइन मोटर स्किल इंप्रूवमेंट होता है। बच्चे को फिंगर पे जो ग्रिप नहीं रहता है, पेंसिल होल्डिंग में, राइटिंग में जो प्रॉब्लम रहता है वो प्रॉब्लम सॉल्व होता है, थिंकिंग स्किल इंप्रूवमेंट होता है, बच्चे को सिटिंग स्किल इंप्रूवमेंट होता है। बच्चे को फ्री टाइम में जब फ्री छोड़ दे तो इस टाइप का एक्टिविटी कराएंगे तो बच्चे को सिटिंग स्किल इंप्रूवमेंट होगा और बच्चे को वोकाबुलरी भी बढ़ेगा और कलर आइडेंटिफिकेशन होगा। बच्चे को मतलब हर एक एरिया की प्रॉब्लम सॉल्व होता है। बच्चा आई कांटेक्ट भी देता है ये करने से, क्योंकि आई कांटेक्ट पे कांटेक्ट ना दे तो ये एक्टिविटी करना बहुत ही मुश्किल है। तो ये एक्टिविटी शुरू में आपको हाथ पकड़ के कराना है, फिर हाथ पकड़ के करते करते और ऑक्यूपेशन थेरेपी का हाइपर एक्टिविटी कराएंगे तो बच्चे को धीरे धीरे सिटिंग स्किल इंप्रूवमेंट होगा ये करने से। तो आई हाथ पकड़ के करने के बाद एक टाइम के बाद बच्चा फाइनली सीख जाता है। काफ़ी लंबा टाइम के बाद बच्चा सीखता है, एक दो साल लग सकता है, लेकिन आप कंटिन्यू हाथ पकड़ के कराएंगे तो ज़रूर आपका बच्चा सीखेगा। तो आ जाइए, मैं आज पांच एक्टिविटी आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ, तो आप लोग देखिए वीडियो शुरू से लास्ट तक और बच्चों के साथ कराइए। फर्स्ट जो एक्टिविटी है, ऐसे किसी भी टाइप का आप लाइन लगा देंगे, उसका मिडिल से बच्चे को लाइन लगाना है। फर्स्ट जब आप ये एक्टिविटी करेंगे, बच्चे को क्रेयॉन से कराना है या तो पेंसिल से कराना है। मैं स्केच पेन दे दिया क्योंकि अथर्वा को अभी स्केच पेन चलाना आता है, तो हमारे बच्चे को शुरू में स्केच पेन चलाना नहीं आता है, तो उसमें बच्चे को क्या होता है, पेपर फाड़ देता है। और शुरू में फर्स्ट थेरेपिस्ट कहता है जे वो मतलब पेंसिल यूज़ करना या तो स्केच पेन क्रेयॉन यूज़ करना। उसके बाद नेक्स्ट एक्टिविटी है, ऐसे आप कोई भी शेप बना देंगे, कुछ भी बना देंगे, फिर उसमें स्टिकर चिपकाना, छोटा छोटा चिपका, छोटा वाला, हाँ, क्योंकि मामा ने छोटा बना दिया ना। तो इसमें क्या होता है, बच्चे को उठाने का लगाने का कॉन्सेप्ट भी आता है, बच्चे को फाइन मोटर स्किल इंप्रूवमेंट होता है। शुरू में आपका बच्चा अगर नहीं कर पाएगा तो आप ऐसे बड़ा बड़ा स्टिकर ले लेंगे, तो बड़ा स्टिकर लेने से बच्चा इजी तरीके से उठा सकता है। और ऐसे उठाना मुश्किल होता है, आप ऐसे रख के फिर बच्चे को हेल्प करके उठाएंगे, ज़मीन पे ऐसे नीचे रखेगा तो फिर मुश्किल होता है। नेक्स्ट एक्टिविटी है, ऐसे आप राइटिंग कर देंगे और राइटिंग के बीच में से बच्चा लाइन लगाएगा, ये भी पेंसिल से कराना है। तो अभी अथर्वा स्केच पेन से कर रहा है, जस्ट आप लोग को डार्क लाइन दिखाई देगा इसलिए। तो ऐसे देखिए इसमें कितना अटेंशन और आई कांटेक्ट देना पड़ता है बच्चे को, आई हैंड कोऑर्डिनेशन इंप्रूवमेंट होता है क्योंकि बैलेंस रखना पड़ता है, बस हो गया। तो ऐसे करके आप कराइए, रोज़ एक पेज कराइए। मैं बस एक पेज में इतना सारा एक्टिविटी कराया, तो इस टाइप का जो लाइन है पूरा पेज भर के लाइन लगाएंगे। और इस टाइप का जो स्क्वायर है ये एक ही पेज में बड़ा सा एक स्क्वायर बना देंगे या सर्कल बना देंगे, कुछ भी बना सकते हैं। और ऐसे जो राइटिंग होता है एक पेज भर के आप राइटिंग करेंगे, उसके बाद राइटिंग के अंदर से लाइन लगाने के लिए कहेंगे। नेक्स्ट एक्टिविटी है, ऐसे आप वो सर्कल बना देंगे, कुछ भी बना सकते हैं आप, कोई भी शेप बना सकते हैं। उसमें क्या करेगा बच्चा, इसके पेन से ऐसे करके वो करेगा, डॉट डॉट करेगा, मतलब सर्कल सर्कल बनाएगा।
थोड़ा बड़ा बड़ा करो, नहीं तो दिखाई नहीं देगा। हाँ, तो ये शुरू में और बड़ा करो, तो ऐसे करके बच्चे को कराना है। अच्छा से करो। हाँ, तो इसमें बच्चे को आई कांटेक्ट इम्प्रूवमेंट होता है, क्योंकि ध्यान से नहीं देखेगा तो फिर ये नहीं बना पाएगा। तो शुरू में जब अथर्वा को मैंने सिखाया था, ऐसे हाथ पकड़ के सिखाना पड़ता था, क्योंकि हमारे बच्चों के अंदर कॉन्सेप्ट नहीं होता था। बच्चा ऐसे अच्छा सा सर्कल बनाओ। हाँ, तो अभी तो फिर भी अथर्वा कर लेता है, बहुत मुश्किल से सीखा अथर्वा, सालों साल लग गया। एक डेढ़ साल में ये कॉन्सेप्ट नहीं आता है बच्चों को, तीन चार साल लग सकता है, लेकिन आपको पीछे लगे रहना है। जो काम सीखने में मुश्किल है वो रोज़ कराइए, जो इजी टेक्निक से सीखने सीख जाता है वो हफ्ता में एक दिन प्रैक्टिस कराइए, क्योंकि हमारे पास इतना एक्टिविटी हो जाता है, सारे एक्टिविटी एक दिन में नहीं होता है। लेकिन ऑक्यूपेशन थेरेपी का जो हाइपर एक्टिविटी है वो बच्चे को तबीयत अगर ठीक रहे तो रोज़ कराना है, बस रहने दो। नेक्स्ट जो एक्टिविटी है, ऐसे कोई भी शेप कुछ भी बना देंगे, शेप बना देंगे या कोई फूल बना देंगे, तो उसके ऊपर जैसे ईयर बड लेके उसमें कलर लगा के डॉट बनाएगा, बस एक बार टच करो दो तीन डॉट बन जाएगा। हाँ, क्योंकि वो कॉटन है ना, रुई लगा हुआ है उसमें। हाँ, देखो कितना अच्छा लग रहा है ना।
हाँ।
तो ये ना बहुत इंटरेस्ट लेके बच्चा कर सक करता है, मतलब शुरू में नहीं करेगा, छः महीना आप कराएंगे तो अगर आपका बच्चा सीवियर है तो छः महीना हाथ पकड़ के कराएंगे, फिर इतना अच्छा से नहीं करेगा। लेकिन कलर है ना थोड़ा गीला गीला टाइप का है, ऐसे करके थोड़ा सा इंटरेस्ट लेता है। साथ के साथ आप भी एक पेज में कराइए, हाथ पकड़ के बच्चों के साथ कराइए, बोलिए, उसके बाद बच्चे को कराने के बाद आप बोलिए अभी मामा की टान है, ऐसे करके टान टेकिंग भी हो जाता है। सारे एक्टिविटी मैं अथर्वा के साथ अथर्वा को हाथ पकड़ के कराती थी, उसके बाद मैं खुद भी करती थी, बच्चे को दिखाती थी, लेकिन देखता नहीं था। फिर भी जस्ट एक वो है जो बच्चे को लगे जो मैं अकेले नहीं कर रही हूँ, मामा भी कर रहा है, तो ऐसे करके करते रहिए। तो ये पांच एक्टिविटी ज़रूर अपना बच्चों के साथ कराइए। और मेरे साथ कोई अगर पर्सनल कांटेक्ट करना चाहता है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा ईमेल आईडी, फेसबुक, इंस्टाग्राम का लिंक है, वहाँ से मेरे साथ कांटेक्ट कर सकता है। और काफ़ी पेरेंट्स कन्फ्यूजन में रहता है मैं कहाँ रहती हूँ। मैं वेस्ट बंगाल की हूँ, लेकिन मैं रहती हूँ कल दिल्ली पे, तो मैं कलकत्ता की हूँ, कलकत्ता नहीं रहती हूँ, मैं बीस साल से दिल्ली पे ही हूँ। तो कोई अगर मेरे साथ कांटेक्ट करना चाहता है तो कांटेक्ट कर सकता है। और वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और शेयर ज़रूर कीजिए, उस पेरेंट्स तक पहुँचे जो घर बैठ के बच्चों के साथ समझ में नहीं आता है कहाँ से शुरू करे, कैसे काम करे। और जो स्टार्टिंग वाला पेरेंट्स है, Goldi Mummy channel पे एक नंबर से लेके फिफ्टी नंबर तक की एक्टिविटी कराई है। यहाँ पर स्टार्टिंग से एक नंबर से मैंने एक्टिविटी अपलोड किया, फर्स्ट अथर्वा को क्या मिला था वहाँ से। तो आप लोग देखिए और बच्चों के साथ काम कराइए। जो मतलब जिसको आसपास पे थेरेपी नहीं है वो यूट्यूब देख के काम करके भी बच्चे को इम्प्रूवमेंट करा सकता है। सिर्फ आपको मेहनत करने की ज़रूरत है। तो आज यहाँ तक, नेक्स्ट वीडियो में न्यू एक्टिविटी के साथ फिर आप लोग के साथ मिलती हूँ। Tata, bye bye, thank you so much.
Tata bye bye thank you so much.